नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पे। मैं हूं सौरभ बोरासी, मध्य प्रदेश भोपाल से। काफ़ी सवाल थे कि ग्रेडिंग का वीडियो अपलोड करना है, बताइए। तो मैं जो तरीका ग्रेडिंग के लिए यूज़ करता हूं वो ये वाला तरीका है कि मैं जब अपने पॉन्ड पे ये इस तरीके का फंदा जो रहता है, ये फंदे को लगा देता हूँ। ये जो दिख रहा है, ये ये एक पर्दे जैसा लगा हुआ है नीचे तक। अब ये इसकी जो मोटाई है, इसमें तीन उंगल के लगभग जा पा रहा है। तो इसमें जो है ये 300 ग्राम 400 ग्राम का जो माल है वो आके फंस जाता है और छोटे जो हैं वो निकल जाते हैं। तो ये थोड़ा सा इजी रहता है क्योंकि इसमें पानी को खाली नहीं करना पड़ता है। बिना पानी खाली करे हम फंदे लगा के माल को पकड़ लेते हैं। बाकी ये है कि जैसे ये चचा अंदर देखो कंटिन्यू रहते हैं, जैसे ही कोई माल फंसता है बड़ा वाला तो तुरंत उसे निकाल लेते हैं, वरना ज़्यादा टाइम तक रखने में फंदे से घायल हो सकता है। <coughs> तो ये तरीका मैं यूज़ करता हूँ। हालांकि और भी तरीके हैं यूज़ करने के, पर यहाँ पे क्या मैं पानी खाली नहीं करता हूँ ये तरीके के कारण, क्योंकि पानी का जो है वो काफ़ी बचत करनी पड़ती है। और एक तरीका है कि एक जाल आता है घसीटा, जो कि दो तीन लोग एक तरफ से चालू करते हैं, पूरा माल को एक साइड बिल्कुल किनारे पे लेके जाके वहाँ पर छांटते हैं। तो उसमें फिर वो प्रोफेशनल लोगों को बुलाना पड़ता है, जिसमें हज़ार दो हज़ार रुपये आपके लगते हैं। बाकी शुरू से ही अगर इस तरीके का फंदे वाला तरीका अपनाएं तो जितने भी माल बढ़ता जा रहेगा वो फंसता जाएगा, छोटा रहेगा वो नहीं फंसेगा। तो ये थोड़ा सा इजी बना देता है, पानी खाली करे बिना और बिना किसी प्रोफेशनल के बुलाए बिना। ये फंदे लगभग दो ढाई तीन सौ रुपये के मिल जाते हैं इतने। ये किलो से आते हैं वैसे तो चार सौ साढ़े चार सौ रुपये किलो, अलग-अलग साइज़ के रहते हैं वो, सबके दुकानों के भी अलग-अलग जगह पे रेट होते हैं लगभग, लेकिन ये चार सौ पाँच सौ के आसपास ही मिलेगा। तो इसमें ये जो फंसा के लेके आए हैं, कितने बड़े हैं चाचा?
छोटे हैं।
ये इस तरीके का एक खरिया होता है जो अपने साथ रखा जाता है, और उसमें ये इस तरीके के जो ये देखिए, ये इस तरीके से ये बढ़िया ज़िंदा माल है, ये फंस जाता है और इसको हम वापस अपने दूसरे पॉन्ड जो रहते हैं उसमें डाल देते हैं, जो बड़े बड़े पीस निकलते जाते हैं। तो ये है फंदे का तरीका। बाकी घसीटा जाल का तरीका तो है वो प्रोफेशनल लोगों को बुलाकर किया जाता है, वो हम खुद भी कर सकते हैं, लेकिन फिर उसमें थोड़ा और पानी भी खाली करना रहता है। ज़्यादा पानी में वो घसीटा जाल भी नहीं चल पाता है। उसके लिए कम से कम दो फीट, ढाई फीट, दो के आसपास तो रखना पड़ता है पानी, मिनिमम मिनिमम। तो ये तरीका है ग्रेडिंग का। और एक और तरीका है कि आप बिल्कुल ही पूरा पानी खाली कर दीजिए और पानी खाली करने के बाद आप उसमें सारा माल जो है उसको धीरे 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 करके बटोर लीजिए, उठा लीजिए कैरेट से और अपने अपने तरीके से, बाल्टियों से। आदमी उसमें मैन पावर फिर ज़्यादा लगता है और उसमें ये भी आपको देखना पड़ता है पानी खाली ज़रूर हुआ है तो उसको भरना भी है सही समय पे, वरना समय जो है उसमें रात हो गई तो ज़्यादा ठंडा माहौल हो जाता है, पानी नहीं भर पाया, लाइट रहे, तो इन सब चीज़ों को देख के करना पड़ेगा। तो ये था मांगुर का जो फंदे का जो स्टाइल है, जो हमारे यहाँ हम तो यूज़ यही करते हैं, बाकी आप अपने हिसाब से यूज़ कर सकते हैं। पानी बहुत ज़्यादा है तो पानी आप खाली भी कर सकते हैं और फिर बहुत अच्छे से पूरा माल छांट लीजिए, और नहीं तो प्रोफेशनल को अफोर्ड करने के लिए जो इसे पैसा लगा सकते हैं तो प्रोफेशनल को हायर कर लीजिए और वो पूरा उसमें भी, लेकिन वो पूरा परफेक्ट माल तो मुश्किल है निकाल पाते हैं, थोड़ा बहुत तो रह ही जाता है। तो ऐसा कर सकते हैं, नहीं तो फिर ये फंदे हम रोज़ ही लगा देते हैं, डेली लगे रहते हैं और निकाल देते हैं शाम को, रात को नहीं लगाते हैं, दिन ही दिन में लगा के अपनी आंखों के सामने जो माल फंसता है उसको रखते हैं और निकाल लेते हैं ज़िंदा माल। इससे ये घायल नहीं और ज़िंदा रहते हैं, मतलब मरते नहीं हैं। और अगर रात भर लगा के रखेंगे तो ये मर जाएंगे। तो ठीक है दोस्तों, ये ग्रेडिंग का वीडियो था जो मेरे यहाँ यूज़ होता है। बाकी आप अपने हिसाब से मैंने तीन चार तरीके बताए हैं, वो यूज़ कर सकते हैं अपने सुविधा अनुसार। वीडियो सही लगा, अच्छा लगा हो तो दूसरों को भी शेयर कर दीजिए ताकि ये थोड़ी जानकारी मिल जाए। और कोई सवाल हो तो अपना सवाल लिख के अपनी जगह का नाम और मोबाइल नंबर लिख लीजिए, मैं आपको खुद कॉल कर लूँगा। वीडियो देखने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद।